Hello friends, welcome to Vipra's Kitchen Lab. आज हम बनाएंगे चॉकलेट स्प्रिंकल की कुकीज़। अगर स्प्रिंकल्स ना हो तो चॉको चिप्स भी आप यूज़ कर सकते हो या फिर आप दोनों भी इसमें यूज़ कर सकते हो। तो आइए देखते हैं चॉकलेट स्प्रिंकल कुकीज़ बनाने की रेसिपी।
वन कप मैदा, ये वज़न से मैंने 100 ग्राम लिया है। हाफ कप पिसी हुई शक्कर, वज़न से मैंने यहाँ पे 35 ग्राम्स लिया है। One fourth cup chocolate sprinkles, ये वज़न में 25 ग्राम्स है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो पिसी हुई शक्कर आप 40 से 50 ग्राम भी ले सकते हो। बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, एक से दो चम्मच दूध की हमें ज़रूरत होगी। बटर मैंने यहाँ पे वज़न करके लिया है, ये 50 ग्राम है, या फिर 100 ग्राम बटर का जो स्लैब आता है उसका हाफ पोर्शन लीजिएगा। बटर को मैंने फ्रीज़र में से आधे घंटे पहले निकाल के रखा था। इस तरह का बटर हमें चाहिए, बहुत ही पतला बटर यूज़ हमें नहीं करना है, या फिर फ्रीज़र या फ्रिज में से निकाला हुआ बटर को तुरंत यूज़ नहीं करना है, उसे रूम टेम्परेचर पर लाना ज़रूरी है। आप होममेड बटर भी यूज़ कर सकते हो। बटर को हमें अच्छे से फेंटना है। आप देख सकते हो बटर का कलर बहुत ही लाइट हो गया है। अब ये क्रीमी टेक्सचर में आने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पीसी हुई शक्कर। शक्कर को हमें छान के लेना है। अगर इसमें लम्स ना हो तो आप डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैंने रेडीमेड पीसी हुई शक्कर यूज़ की है। अगर आपके पास पीसी हुई शक्कर ना हो तो शक्कर को आप मिक्सर में पीस कर भी ले सकते हो। अब हमें पीसी हुई शक्कर और बटर को अच्छे से मिक्स करना है और इसे फेंटना है। इसे तब तक फेंटना है जब तक इसका कलर लाइट ना हो और ये क्रीमी टेक्सचर में ना आए। जैसे हम व्हिप क्रीम बनाते हैं उस टाइप का ये दिखना चाहिए, उतना हमें इसे फेंटना है। इसे फेंटने के लिए आप बीटर भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा कम समय लगेगा। यहाँ पे मैंने विस्कर से इसे फेंटा है तो मुझे थोड़ा सा वक्त ज़्यादा लगा है। यहाँ पे मैंने सॉल्टेड बटर यूज़ किया है। अगर आप अनसॉल्टेड बटर यूज़ कर रहे हो तो एक पिंच नमक ज़रूर ऐड करिएगा। इसे फेंटने के लिए आपको पाँच से सात मिनट लग सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपकी स्पीड कितनी है। ये देखिए डिफरेंस आप देख सकते हो, पहले ये इस तरह था और राइट साइड में आप देख सकते हो ये अच्छे से क्रीमी टेक्सचर में आ गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन कप मैदा। मैदा हम छान के ऐड करेंगे, अगर उसमें कोई लम्स है तो उसे हम तोड़ लेंगे। मैदा अगर आप फ्रिज में रखते हो तो डायरेक्ट यूज़ मत करिएगा, उसे रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही यूज़ करिएगा। One fourth teaspoon baking powder, one eight spoon baking soda, या फिर आप तीन चुटकी बेकिंग पाउडर और दो चुटकी बेकिंग सोडा भी ले सकते हो। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के लिए आप विस्कर, बीटर भी यूज़ कर सकते हो या फिर हाथ से भी इसे मिक्स कर सकते हो।
ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इसका हाथ से डो बनाएंगे। जैसे हम आटा गूंदते हैं वैसे गूंदना नहीं है, बस इसे हल्के हल्के हाथों से मिक्स करके इकट्ठा करना है। जब भी आप बेकिंग करते हो, मैदा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा बहुत पुराना वाला यूज़ मत करिएगा क्योंकि इसका इफ़ेक्ट फाइनल रिजल्ट पे पड़ता है। बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा को कभी भी खुला मत रखिएगा, इसे एयर टाइट कंटेनर में रखिएगा। अब इसमें हम ऐड करेंगे chocolate sprinkles. Cocoa powder, chocolate powder, choco chips या चॉकलेट स्प्रिंकल्स आप अगर यूज़ कर रहे हो तो वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो आप हल्का सा बटर ज़्यादा लीजिए या फिर एक चम्मच दूध के बदले आपको दो चम्मच दूध यूज़ करना पड़ सकता है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच दूध ऐड किया है और चम्मच थोड़ी सी बड़ी है। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और डो बनाएंगे। अगर आपको डो थोड़ा सा भुरभुरा लग रहा है, अच्छे से ये बाइंड नहीं हो रहा है, तो और एक चम्मच दूध आप ऐड कर सकते हो, लेकिन पानी ऐड मत करिए। अगर डो आपका बहुत ही सॉफ्ट बना है, इसे आप हैंडल नहीं कर पा रहे हो, तो उसे आप फ्रिज में 15 से 20 मिनट के लिए रखिएगा। अगर ज़रूरत पड़ी तो आप आधे घंटे के लिए भी उसे फ्रिज में रख सकते हो। ये अच्छे से बाइंड हो गया है। इसे हमें 5 से 7 मिनट के लिए रेस्ट देना है। कुकीज़ को आप हाथ से शेप भी दे सकते हो या फिर इस तरह से कुकीज़ कटर आती है उसका भी उपयोग कर सकते हो। कुकीज़ कटर मार्केट में इजीली अवेलेबल है और जहाँ पे बेकिंग का सामान मिलता है वहाँ तो आपको ये ज़रूर मिलेगी। डो को आप चकले पे बेल कर कुकी कटर से शेप दे के भी ले सकते हो। जो एक्स्ट्रा बचता है उसे वापस से इकट्ठा करके फिर से कुकी कटर से शेप दे के आप इस तरह से भी बना सकते हो, लेकिन मुझे हाथ से इस तरह से करना ज़्यादा आसान लगता है और ये जल्दी से भी होता है। एक डो में से एक पेड़ा लीजिए, उसे हाथ पे इस तरह से प्रेस करिए और कटर लगाइए और जो एक्स्ट्रा बचा है उसे आप वापस से डो में मिक्स करके लीजिए। nankhatai आप घर पर आसानी से कैसे बना सकते हो इसका वीडियो मैंने अपलोड किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है। बेकिंग करते वक्त कढ़ाई या पतीला आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन इसे प्रीहीट करना बहुत ही ज़रूरी है। गैस पे मैंने कढ़ाई को फुल फ्लेम पे 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखा था। ये देखिए, सारी कुकीज़ को हमने शेप दे दिया है। अब इसे हम रखेंगे कढ़ाई में। ये कढ़ाई सिर्फ मैं बेकिंग के लिए यूज़ करती हूँ। ये बहुत ही मोटी कढ़ाई है। इसे अब हम ढक कर 20 मिनट के लिए रखेंगे। 20 मिनट के बाद हम चेक करेंगे। शुरू में गैस की फ्लेम आप हाई रखिएगा। 5 से 7 मिनट के बाद इसे मीडियम आंच पे रखिएगा। 20 मिनट के बाद हमने इसे खोलकर चेक किया है। इसे 5 से 7 मिनट और बेक करने की ज़रूरत है।
एक कुकी को हम उठाकर देखेंगे, अगर नीचे से ब्राउन कलर आ गया है तो इसका मतलब हमारी कुकीज़ बेक हो चुकी है। कुकीज़ हमारी अच्छे से बेक हो गई है। इसे हम कढ़ाई से निकाल कर एक जाली वाली प्लेट पे रखेंगे। इसे हमें आधे से एक घंटे के लिए ठंडा करना है। एक घंटा हो चुका है।
अब इसे हम करते हैं अनमोल्ड।
आप देख सकते हो कुकीज़ हमारी इजीली अनमोल्ड हो रही है। हमने बटर पेपर को ना ही घी या फिर बटर लगाया था, हमने डायरेक्ट ही बटर पेपर पे रखा था। ये इजीली अनमोल्ड हो रही है। कुकीज़ अंदर से अच्छे से ठंडी हो उसके बाद हमें इसे एयर टाइट कंटेनर में रखना है। इसे आप 15 से 20 दिन के लिए आराम से स्टोर कर सकते हो। खाने के लिए तैयार है चॉकलेट स्प्रिंकल्स कुकीज़। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.